आज हम बात करते हैं chromophor और auxochrome के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं chromophor की। तो देखते हैं chromophor किसे कहते हैं। तो देखें तो अनसैचुरेटेड ग्रुप्स यानी कि ऐसे ग्रुप्स, ऐसे फंक्शनल ग्रुप्स जिसके अंदर डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड हो, उसको हम बोलेंगे अनसैचुरेटेड फंक्शनल ग्रुप्स। तो जिस किसी भी सब्सटेंस के अंदर ऐसे अनसैचुरेटेड ग्रुप्स होंगे तब वो कंपाउंड है वो कलर प्रोड्यूस करेगा। यानी कि the unsaturated groups which are responsible for the colour in compound are called chromophore. ऐसे कुछ अनसैचुरेटेड ग्रुप्स है जो कलर प्रोड्यूस करते हैं, उसको हम बोलेंगे chromophor. इसका एग्जांपल है NO2 group. देखिए जिस किसी भी सब्सटेंस के अंदर NO2 group जब आपको देखने को मिलेगा तब वो येलो कलर शो करेगा, इसलिए हम इसको बोलेंगे chromophor, क्योंकि ये येलो कलर प्रोड्यूस करता है। इसके अलावा कुछ और भी आइसोलेटेड ग्रुप्स है, जैसे कि इथिलीन हो गया, एसिटिलीन हो गया, एजो हो गया, नाइट्रो हो गया, साइनो हो गया। ये सभी जो ग्रुप्स है जब किसी भी सब्सटेंस के अंदर प्रेजेंट हो गए तब ये कलर प्रोड्यूस करेंगे, इसलिए इसको हम बोलेंगे क्रोमोफोर्स। ऐसा ये क्यों होता है? क्योंकि ये जो फंक्शनल ग्रुप्स है वो यूवी और विजिबल रीजन में रेडिएशन को एब्सॉर्ब करते हैं, और हमें पता है यूवी और विजिबल रीजन में क्या होता है, वायलेट से लेके रेड तक डिफरेंट कलर्स होते हैं, इसलिए ये डिफरेंट कलर्स प्रोड्यूस करते हैं। और देखें ये यहाँ पे कलर प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसलिए हम इसको हम बोलेंगे कलर जनरेटर्स। कलर को जनरेट कर रहे हैं, इसलिए हम इसको बोलेंगे कलर जनरेटर्स। देखें दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो double C double bond C और सी ट्रिपल बॉन्ड सी है, ये डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड जो है जिसकी वजह से pi to pi star transition होता है। हमें पता है कि जिस, जिस किसी भी ग्रुप के अंदर डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है, यानी कि पाई बॉन्ड होता है, उसके अंदर pi to pi star transition होता है। ये हमने टाइप्स ऑफ ट्रांजिशन वाले क्वेश्चन में देखा था, आप वो वीडियो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में से। तो मैं बात कर रहा था ये pi to pi star transition की। तो देखें if the number of conjugated double bond increases the intensity of the colour also increases. यानी कि जैसे जैसे डबल बॉन्ड बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे कलर और भी डार्क हो जाएगा। यानी कि अगर आपको किसी भी सब्सटेंस के अंदर ज्यादा डबल बॉन्ड देखने को मिल रहे हैं तो समझ लीजिए कि वो ज्यादा कलर शो करेगा। इसका प्राइम एग्जांपल है बीटा कैरोटीन। ये जो बीटा कैरोटीन है उसके अंदर 10 कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स है, टोटल 11 बॉन्ड्स है, इनमें से 10 जो बॉन्ड्स है वो है कॉन्जुगेटेड, इसलिए ये डार्क रेड कलर शो करता है। ऐसा क्यों हुआ कि इसके अं-, इसके अंदर 10 कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड है, टोटल 11 बॉन्ड है, यानी कि इस, ऐसा समझ लीजिए कि 11 क्रोमोफोर्स है इसके अंदर, इसलिए वो डार्क रेड कलर शो करता है। इसके अलावा जो नाइट्रोबेंजीन है वो लाइट कलर का है, लाइट येलो कलर का है, एकदम लाइट येलो कलर आपको देखने को मिलता है। लेकिन जो मेटाडाइनाइट्रोबेंजीन है उसका जो कलर है वो हो जाएगा डार्क येलो। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसके अंदर दो chromophor ग्रुप है, दो NO2 group है। देखिए नाइट्रोबेंजीन इस प्रकार होता है, देखिए ये है नाइट्रोबेंजीन, इसके अंदर सिर्फ एक ही NO2 group है, ये chromophores है, एक ही chromophore है, इसलिए ये, ये लाइट येलो कलर का कंपाउंड होता है। लेकिन जो ये मेटाडाइनाइट्रोबेंजीन है जिसके अंदर दो NO2 groups है, देखिए इसको हम बोलेंगे मेटाडाइनाइट्रोबेंजीन, इसके अंदर दो chromophor है, इसलिए ये डार्क येलो कलर शो करेगा, यानी कि जितने chromophor बढ़ते जाएंगे उतना कलर डार्क होता जाएगा। देखिए ये है बीटा कैरोटीन, ये है बीटा कैरोटीन, इसके अंदर 10 कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स है, टोटल 11 डबल बॉन्ड्स है, इसलिए ये डार्क रेड कलर शो करता है। देखिए जो फ्लेमिंगोज होते हैं कच्छ के,
Daily life. But that's why flamingos come here. With a place all to themselves, they have the chance to dance.
वो बहुत ही ज्यादा beta carotene consume करते हैं, इसलिए ये जो फ्लेमिंगोज होते हैं वो हमको पिंक कलर के देखने को मिलते हैं। ऐसा क्यों हुआ तो होता है क्योंकि ये बीटा कैरोटीन बहुत ही ज्यादा कंज्यूम करते हैं। देखिए ये है नाइट्रोबेंजीन, अब देख सकते हैं ये लाइट कलर का है, लाइट येलो कलर का, और ये जो ये है मेटाडाइनाइट्रोबेंजीन, ये है डार्क येलो कलर का। इसके अलावा दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो है auxochrome. देखते हैं auxochrome किसे कहते हैं। तो देखिए the saturated groups, ये आप बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे हम बात करेंगे सैचुरेटेड ग्रुप्स की, वहां पे अनसैचुरेटेड ग्रुप्स की बात करते थे, यहाँ पे हम बात करेंगे सैचुरेटेड ग्रुप्स की। तो saturated groups which does not act itself as a chromophore, यानी कि वो chromophor की तरह काम नहीं करते हैं, पर लेकिन वो अगर chromophor के साथ हो तब वो कलर को और ज्यादा गाढ़ा बनाएंगे, और ज्यादा इंटेंस बनाएंगे, और ज्यादा डार्क बनाएंगे, उसको हम बोलेंगे auxochromes.
आसान भाषा में कहूं तो auxochrome जो होते हैं वो अकेले कलर प्रोड्यूस नहीं करते, लेकिन अगर वो अगर chromophor के साथ हो तो वो क्या करते हैं, कलर को ज्यादा डार्क बनाते हैं, ज्यादा, ज्यादा इंटेंस बनाते हैं। आसान भाषा में कहूं तो chromophor जो होते हैं वो हमारी फैमिली की तरह होते हैं। देखें, अगर फैमिली हमारी जिंदगी, जिंदगी में हो तब वो हम हमारी जिंदगी को कलरफुल बनाते हैं, रंगीन बनाते हैं। और auxochrome जो होते हैं वो हमारे फ्रेंड्स होते हैं। अगर अकेले फ्रेंड्स हो तब जिंदगी रंगीन नहीं होती, अगर फ्रेंड्स के साथ फैमिली भी हो तो और ज्यादा रंगीन हो जाती है जिंदगी। इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि auxochrome जो है वो हमारे फ्रेंड्स है और chromophor जो है वो हमारी फैमिली है। देखिए, ये जो auxochrome होते हैं वो है सैचुरेटेड ग्रुप्स होते हैं, यानी कि वो उनके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ज्यादातर के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये इलेक्ट्रॉन chromophor को देते हैं और कॉन्जुगेशन को बढ़ाते हैं, इसलिए ज्यादा डार्क कलर हो जाता है। Here the intensity of the colour increases due to the presence of auxochrome, यानी कि auxochrome जब होगा chromophor के साथ, अकेले auxochrome कलर प्रोड्यूस नहीं कर सकते, लेकिन chromophor के साथ जब होते हैं तब क्या होता है, कलर को और ज्यादा डार्क बनाएंगे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये एक्सटेंड करते हैं कॉन्जुगेशन, कॉन्जुगेशन को बढ़ावा देते हैं, कॉन्जुगेशन को ये बढ़ावा देता है, इसलिए हमको ज्यादा डार्क कलर देखने को मिलता है। Here the presence of auxochrome and chromophore shifts the wavelength to visible region and increases the color. यानी कि ये जो वेवलेंथ है उनको विजिबल रीजन में ले जाते हैं, और हमें पता है विजिबल रीजन में वायलेट से लेकर रेड कलर होते हैं, तो विजिबल रीजन में हम पहुंचेंगे जब कोई कंपाउंड है वो विजिबल रीजन में रेडिएशन को एब्सॉर्ब करेगा तब वो वायलेट से लेकर रेड तक डिफरेंट कलर प्रोड्यूस करेगा। ये अकेले कलर प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, इनको chromophor का सा-, साथ चाहिए, इसलिए हम इसको बोलेंगे कलर प्रोमोटर्स। chromophor थे वो कलर जनरेटर्स थे, लेकिन auxochrome क्या है, वो है colour promoter. Colour enhancing groups भी इसको बोल सकते हैं, क्योंकि ये कलर को इनहेंस करते हैं, बढ़ाते हैं। देखिए, the effect of auxochrome is due to their ability to extend the conjugation. जैसा मैंने अभी बताया था, ये क्या auxochrome जो होते हैं उनकी जो एक एबिलिटी होती है, वो क्या एबिलिटी होती है, वो chromophor के कॉन्जुगेशन को बढ़ावा देते हैं। देखें कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। सी एच थ्री हो गया, एन एच टू हो गया, एन एच आर हो गया, ओ एच हो गया, ओ हो गया, ओ आर हो गया, एक्स हो गया। ये सभी जो ग्रुप्स है उनको हम बोलेंगे auxochrome, क्योंकि ये सभी जब किसी chromophor के साथ होंगे तब ये क्या करेंगे, अपने जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो देंगे और कॉन्जुगेशन को बढ़ाएंगे, जिसकी वजह से लेमड़ा मैक्स बढ़ेगा और एप्सिलॉन मैक्स बढ़ेगा, और लेमड़ा मैक्स बढ़ेगा तो हमको कलर डार्क देखने को मिलेगा। सिंपल थियरी है।
ये जब फंक्शनल ग्रुप किसी chromophor के साथ होते हैं तब ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं और कॉन्जुगेशन को बढ़ावा देते हैं, जिसकी वजह से लेमड़ा मैक्स बढ़ेगा और ई मैक्स बढ़ेगा, और जब लेमड़ा मैक्स बढ़ेगा तो कलर ज्यादा डार्क होगा। इसका सिंपल एग्जांपल है, प्योर एनिलीन जो है वो कलरलेस है, पर पैरानाइट्रो एनिलीन है वो हमें येलो कलर का दिखता है। देखे ये है एनिलीन, देखे प्योर जो एनिलीन है इसके अंदर एन एच टू ग्रुप है जिसको हम बोलते हैं auxochrome. ये है auxochrome, ये है auxochrome N H two group. अभी हमने देखा जो लोन पेयर जो होता है वो रिंग को देता है। अकेले जब ये auxochrome होता है तब उसका कुछ कलर नहीं होता। देखिए ये एनिलीन का कुछ कलर नहीं है, प्योर एनिलीन। लेकिन जब इसके अंदर chromophor ऐड हो जाए, देखिए एनओ टू ग्रुप हमें पता है chromophor है, chromophor ऐड हो गया, साथ में auxochrome भी है, तब ये डार्क हो जाता है। देखिए डार्क येलो कलर का हो गया। तो ऐसा कह सकते हैं कि जो ये auxochrome होते हैं वो क्या करते हैं, अपने जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो chromophor को देते हैं और कॉन्जुगेशन बढ़ाते हैं। ऐसा क्यों होता है, देखें आप आसान भाषा में कहूँ तो आप देखें, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे इमेजिन कर लीजिए यहाँ पे NO2 नहीं है, ऐसा मान लीजिए यहाँ पे NO2 नहीं है, ये सिर्फ एनिलीन है, तब क्या होगा, ये एनिलीन के जो नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स है ये ऐसे घूमेंगे। अ-, अगर मैं इसके अंदर NO2 ऐड कर दूं तब क्या होगा, ये NO2 के जो नाइट्रोजन है उसके इलेक्ट्रॉन भी यहाँ पे ऐड हो गए। इसलिए दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन ऐड, ऐड हो रहे हैं। देखिए आप, NO2 ने भी इलेक्ट्रॉन डोनेट किए और NH2 ने भी डोनेट किए, यानी कि नाइट्रोजन के जो इलेक्ट्रॉन है ये भी मिल रहे हैं NO2 के, और जो NH2 वाले नाइट्रोजन है उसके भी मिल रहे हैं, यानी कि डबल साइड से हमको इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, यानी कि कॉन्जुगेशन बढ़ गया। पहले ये यहाँ तक ही कॉन्जुगेशन था, लेकिन अब पैरानाइट्रोएनिलीन में पूरा कॉन्जुगेशन के अंदर है, कॉन्जुगेशन को ये बढ़ाया है, इसलिए ये ज्यादा डार्क कलर शो करेगा।